इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यों कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यों छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीड़ी, दिखे चलती जहां, पब्लिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा चुर्माना, धुम्रपान ना करें ना करने दें, धुम्रपान पढ़ेगा महेंगा, खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान महेंगा पढ़ता है, धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाहने वालों के लिए भी, धुम्रपान पढ़ेगा महेंगा, सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है, शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है, जानलेवा बड़के जानलेवा रडान जानलेवा है, झाल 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 श्रीरंग पटनम मैसूर जिला करनाटक राच्चे साक्षात श्रीरंग पटनम गुरू का प्रदेश है किसी समय यहाँ पर टीपू सुल्तान का एक छत्र राज चलता था राज गया राजा भी गया यहाँ की हुकूमत आज पूरी तरह से बदल चुकी है जिस जन्ता के राज की कल्पना की गयी थी उसकी जगह आज यहाँ जंगल राज चल रहा है हरी भाई और केशु भाई का राज चल रहा है हर राज्जी की तरह यहां भी पुलिस टेशन है, कोट है, कानून है लेकिन इन सब से उपर है हरी भाई और केशु भाई का चलने वाला पैरलल कानून जो जुल्म और भय पर्टिका हुआ है रुक जाओ CEO साहब, हद में रहोगे तो नोटों से खेलोगे उसे पार करके हमारे हद तक पहुचोगे तो जान कमाओगे मेरा चैनल पैसो के लिए विकाओ नहीं है यह जंता के इनसाफ के लिए है, यह टेली कास्ट जरूर होगा तुम्हारे टेलेकास्ट को में जर से उखाड सकता हूँ इनसाफ और धर्म को बिठाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ क्या है ना चैनल वाले, धर्म के पीछे भागने वाले बेवकूफ होते हैं इनसाफ के पीछे भागने वाले कही के नहीं रह जाते इस बात का इतिहास गवा है उसी तरह जाती और धर्म की बातों को लेकर चलने वाले लोग टाइम वेस्ट करते हैं ये भी इतिहास में लिखा है कहते हैं कि बीमारी का इलाज डॉक्टर्स के पास होता है लेकिन सच्चाई और इमामतरी का इलाज सिर्फ हरी भाई के पास है इतिहास इस बात का भी गवा है मतीजे देरी किस बात की शुरू हो जाओ छोटू कहां है ये कैसा जुल मैं ये कैसा बाप है एक आदमी पर इतनों का हमला ऐसा सीन तो मैं अक्सर फिल्मों में देखता रहता हूं भाई एक काक्रोच चुक चाप यहां से निकल ले वरना जाम से जाएगा उस तक पहुँचने से पहले तुम लोग इस दुनिया से चले जाओगे ओए तेरे जिसमें दस किलो मांस नहीं है और तु हमें धंका रहा है हम उसे मारेंगे और मार कर यहीं पतप नहीं जो भौकता है वो काटता नहीं जो काटता है वो भौकता नहीं जो अकिला निकलता है उसे असली मर्द कहते हैं जो कराटे में ब्लैक बेल्ट हो, वो किसी से नहीं डरता. दस मिलकर एक को मारे तो मरदार की नहीं होती. दस पर एक भारी पढ़ने के लिए कॉन्फिडेंस चाहिए और वो कॉन्फिडेंस मेरे पास है. जो तलवार से खेलता है उसे तो इस मामूली हथियार से डरा रहा है. इससे मेरा कॉंसेंट्रेशन लूज होता है और उसके बाद मैं सामने वाले की ये हालत करता हूँ. बर्सों से मेरे इच्छा थे कि मैं इस मंदिग में दर्शन के लिए आउं। तुम्हारे पापा का ट्रांसफर हुआ तब जाकर ये मौका मिला है। सचे भक्तों की भक्ति कभी खाली नहीं चाहती था दीमा। हाँ, फाना, हाँ हाँ, हाँ पानी। जांगा ने तुम्हां हुआ है। फो मर्ता है तो मर्न दे दी चल जाये यांसे। यह भगवान इस शैतान को तो मार क्यों नहीं देता क्यों हमें तरपानी के लिए से जिंदा छोड़ा है यह कंद आजल काशी से अभिशे के लिए लाया गया था यह लो आराम से हाँ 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 तो के अच्छों हो गाय लवस्था में रंगनाथं टेपल के पढ़ा हुआ है आप जली से यहां आकर उसे आस्पिटल ले जाएए प्लीज तेरी तवियत कैसी है छोटू और यह खून कैसे लगा मेरे छोटू पर हाथ उठाने वाले सब को एक लड़के ने वहां आकर उन लोगों से मेरी चान बचा ली और उस लड़की ने पानी पिला कर मुझे नया चीवन दिया मुझे वो लड़की चाहिए डिस्चार्ज होने के बाद दो दिनों के लिए उस लड़की के साथ हैश करना मुझे उस लड़की से शादी करनी है दिल का दौरा पड़े तो इसका इलाज हो सकता है या फिर दिल का रोग लग जाए तो कुछ दिन जीवन जी कर उसे शांत किया जा सकता है पर जिंदगी में एक के होते हुए दूसरे को हड़ी बना कर कोई लटकाता है ये तो बता अपनी धर्म पत्नी को क्या जवाब देगा तू अब मेरी शादी का नया इतिहास रचेगा ना छोटू के पसंद की लड़की जहां कहीं हो उसे ढूण निकालो और उसे छोटू से मिलवाओ उस लड़की को कहां से ढूणे हमारे पस एड्रेस ही नहीं है उसका भाई वो इस शहर के पुलिस कमिशनर की बेटी है भाई किसी की भी हो तो क्या हुआ उसे पसंद क्या है हारी भाई के छोटू ने वो वक्त तुम्हारे लिए इतना बुरा था और उस वक्त उस लड़की का तुम्हारे पास आना और तुम्हें बचाना वाकई इतियास का ही कमाल है ए सूलज हर दिन तैस मैं पे है निगलता कट पत्ली के जैसा इश्वर हमें न चाता आग पानी है जवानी दर्या ये है एक तुफानी उत्तिना इसकी रवानी करती है ये तो मनमानी सही गलत ये कुछ ना समझे कि जो साम चित सoku साम बच्छल पूसी का जल्गी है ये सारा हमद से जो कठे पूसी की मंजिल है यार थेक उसका ही जीना है उसका ही मलना देखें जो कहा ही देखो न दुमाँ उसकी साहि जो न जाने डरना उसके बारे में तुम सोच चौना आठ कभी न मानी धन बहीला राखू लग्षे उसी का लो जागा अको में सिर्भानी जो रहता सबस्ती हारी जाय उसी जिक्सारा पावड़ा लड़ता ही रहता ना हारता हो बंदा जब जाहे मुझाए वो तो रबं की तरा खीचे फिर वो मंग दिल मनित की तरा वो कही ना रिखते, दासदे में सुटो, जाहे तुखा आधी, रोपके दे अधी, टैसे में आधी, रोपके दे। आली पर ऑड़के तु चब्चानों को उड़ा अबनी ताहानी अपनी लकीरों से तू बना सबने हारक तू आस्मानों ते बड़ा तू रखते हारक तब रूर तोल के तू चब्स नगे हां से धूल के हतावों की तू अपने दाम दे दुखा पुश्के से मुश्किल को आजार कर दिखा सिंगरी से लड़के हग अपनाने तो है जो हिस्सा तेरा अची दिले स्टॉप, रेट सिगनल सॉरी मेडम देखो, सब लोग सिगनल तोड़कर जा रहे हैं पर ये अखेले यहां खड़े है मैं चल्डी से इनकी एक स्नाप रे लेती हूँ दिनी जी वो कोई डालेंगे क्या मैडम नहीं, फेस्बॉक पर डालूँगी सर, आपको कमिशनर के ड्यूटी में देखकर इस शहर वाले गर्व कर हैं सर अल दे बेस्स सर थांक यो गविन स्वामी सर, आपसे मेरी एक परसनल रेक्वेस्ट या, टेल में मैंने कुछ दिन पहले वालेंटरी रेटार्मेंट के लिए अपलाई किया है सर इस काम में कुछ लोगों ने मेरी मदद की है सर, उनका ख्याल रखिएगा सर, सर, आपसे मिलने हरी भाई आये है हरी भाई, यहां नहीं, बोलो आफिस में आकर मिलें ओकी सर, हरी भाई शहर के लिकर किंग है सर उनके यहां आने का मतलब है खत्रे की घंटी सर नमस्कार कमिशनर साहब हमारे गोविन प्रसाद जी ने कुछ ज्यादा ही तारीफ कर दिये मेरी अब यह उनका बड़पन है बैठो भतीजे लगता है तुम गलत जगा पे आ गया हो, यह सब क्या है मैं हूँ रंगा स्वामी, यह मेरा भतीजा हरी भाई इसका एक छोटा भाई है, जो स्मार्ट और खूबसूरत है, उसका नाम है केसू भाई बश्पन में खेलने के लिए उसे बैठ थमा दी, और जब बड़ा हो गया तूसे गन थमा दी और उसी के दिल को आपकी बेटी ने चुरा लिया है, अब इनकी शादी करनी पड़ेगी एक गुंड़े के खर से रिष्टा जोड़ू, ऐसा कोई में डरपो क्या सड़क शाब इनसान नहीं हो, पुलिस वाला हो पुलिस हो या प्राइम मिनिस्टर हो, जब जान पर बनाती है ना, तो पैंट गीली हो जाती है, इतियास इस बात का गवाह है एक बार जरा दोनों को मिलने तो दो, मेरा दावा है, मोम की तरह पिघल जाएगी आपकी बेटी How dare you जुबान पर लगाम लगा, वरना मैं तुझे शूट कर दूँगा ए कमिशनर, पिस्टोल क्या दिखा रहा है, हमारे पास भी है आकर देख लेना, बहुत सारे पड़े हैं, इसे अंदर रख ले, चल कुंडागिरी में सिखाया जाने वाला पहला सबक है धैरे रखना, इतियास इस बात का गवाह है ए कमिशनर, अगर ये शादी नहीं हुई, तो ज्यादा कुछ नहीं होगा तुम लोग आराम से पेड़ भार खाना खाऊगे रात में सुकून से सोगे भी, सिर दुखने लगा तो टेबलेट भी खाऊगे हम भी तुमारी तरह हैं, लेकिन थोड़ा सा लग है कुछ एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है हम में मान जाओगे तो खुश्या मिलेंगी, नहीं मानोगे तो जान से जाओगे एए, तुझे जो भी कहना है ऑफिस में आकर कहना, घर में मैं डिस्कस नहीं करता तुम लोगों की ये पहली गलती है, इसलिए इस बार माफ कर देता हूँ, आउट जरूर जाएंगे भाई, क्या सोचरों सब लेकर जाएंगे, एक बात दिमाग में अच्छे से बैठा लो, शादी के लिए हां किया, तो पहले शादी होगी, उसके बाद सुहागराद, और ना किया, तो समझ लो पहले सुहागराद, फिर शादी, इतिहास इसका गवाँ है अरे ओ बहुरानी, जी भर के शॉपिंग कर लो, शादी में अब ज्यादा टाइम नहीं है, हाँ भई, चलो सब, सुन छोटू, नेरी पसंद तो बहुत अच्छी है, इसके साथ घर बसाने के लिए, पहली बाली को रास्ते से हटा कर सही किया, बाजी हमारे हाथ है, मैच फि ममा, ये सब क्या है, तीन तरह की ताकत, पुलीस, पावर, पिस्टल्स, रखने वाले एक कमिश्टर की बेटी से, शादी करने के लिए एक रावडी रिष्टा लेकर आया है, और तुम्हारे डियरस डाड, गांधी जी का प्रवचन दे रहे है, मैडम, साहब ने अभी तक क्या है, वो बिल्कुल सही है, मेरी बच्ची चलती गाड़ी के सामने अचानक आ गए, इस छोटे से कारण के लिए, बीच रोट में उसे काट कर फेक दिया था इन लोगों ने, वर्दी पहन कर मौत से लड़ने वाले हम जैसे लोगों को, पैसों से और अपनी ताकत के बल दिखारी के तरह अपने दर्वासे का कुटा बना कर रखते हैं लोग, ऐसे खतर ना कहीं हैं सब्सक्राइब, बुराई को खत्म करने के लिए उत्रित हुए राम को भी, रामण को खत्म करने के लिए समय लगा था, मैं डरपोक नहीं हूँ, बस इंतचार है, आज अपने हा मैसूर की लड़किया तो बड़ी तेज दरार होती हैं, जैसे वेस्टन कंट्रीज में है न, वही ट्रेन यहाँ भी है, जब पूरी दुनिया बदल रही है, तो फिर इंडिया को पीछे रहेगा, कदम से कदम मिला कर चलो, लगता है वो आ गई ए क्रिष्टा परमेश्वर गोविंदा, गोपाला गोपाला, तेरी लीला तो बड़ी अद्भुत है, यो अधर लाड़ अव लाड़, यह लड़की केशु भाई की होने वाली पत्नी है, अगर उसे पता चल गया न, तो मैसूर पैलेस के बीचों भीज तेरी समाधी मनेग उसके चकरों पड़ा तो जान को खत्रा हो जाएगा, विकार में केशु भाई से पंगा मतले यार, एक पैग लगा ले सारी फीलिंग्स थंडी हो जाएंगी, चल, वैशनवी, वह वही डिजाइन है न, जो तुम्हें पसंद है, हाँ, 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 अरे, अंकर, संबल करें, केशु भाई के होने वाली देशे तुम्हें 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 लगता इस बुड़े के पर्मेन टिकेट कट गई, क्यों इनकी जान लेली बताओ, यहां से चल, सुन्दर है यार, तू नहीं जानता कितना बड़ा रिस्क लेने जा रहा है तू, इसके चकर मे जान गवां देगा, पांच रुपय में फेर एंड लवडी का पाउच आता है, किस्मत में लिखी हो तो एश बर्या भी मिल जाएगी, लेकिन रिस्क भी तो कोई चीज है यारो, और उसको तो रिस्क लेकी ही पास सकते है, वैसे दोस्तों, क्रिकेट तो खिलाडियों को ही चाहिए, छोटे बच्चों का तो वो काम है नहीं, लेकिन मैं खेल के सारे पेंतरे जानता हूँ, मैं अकेला ही बॉलर, फिल्डर, बैट्समेन, यहां तक की अंपायर भी मैं खोदी हूँ, लव स्टोरी में जितना रिस्क होता है, लाइफ उतनी ही रोमेंटिक होती है, बीजाओ, बस यही टॉपिक है, ऐसे एडियेट के साथ एंगेजमेंट क्यों वेशू, यह मेरी मर्जी से नहीं हुआ यार, तो फिर तु रिजेक्ट क्यों नहीं कर देती, वो आप्शन मेरे पास नहीं है, हर लड़की को अपने लाइफ पार्टनर चुनने का हक है, फिर वो बहुत पावरफुल है, और वो कुछ भी कर सकता है, मेरी डाट भी यह जानते हैं, मुझे इस बात से ना कोई टेंशन है और ना कोई डर है, I'm safe, यह मेरा sixth sense कह रहा है, ऐसा कर किसी के साथ प्यार करके उसके साथ भाग जा, ऐसा कोई जाबास लड़का मिल गया, तो मैं उसके साथ उड़ ही जाओगी, कोई मुझे छूब ही ले, यह उससे सहन नहीं होता, और ऐसी situation में, अगर मैं किसी से प्यार करूँगी, तो वो शरील और दिमाग से कमसोर नहीं, ताकतवर होगा, soldiers, flash news, College में holidays है क्या, आज हमारे college में एक लड़के को admission मिला है, लड़का, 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 एक लड़के का admission हुआ है, एक लड़के का, लेडिज में एक कॉलेज में एक मर्द को, पैसों के लालत्ष में admission दे दिया گیا, मेरे होते हुए, इस college में मै भी नहीं होने दुआ है और उसकी करने की उमर है तुम लोगों को मजाक लग रहा है और यहां मेरा खून जल रहा है खूबसुरा चीज में आकाशित करने का गुण होता है और मर्द में परिश्रम करने का अगर तुम्हें नैचुरल तरीके से समझाओं और वो अपनी नैचुरल हरकत करेगा तो लाइफ का होगा क्या और इस कॉलेज का भविश्ची क्या होगा तुम लोग क्या करोगे मैडम तुम बताओ तुम क्या करोगी मैं होती तो उससे पटाकर मैटरनिटी लीव ले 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 लिए लेने दीजी ना सर और इसे सीचते हैं कुछ पटा भी है पहले पानी और फिर खात दी जाती है और अगर अपनी बोरिया दूर करने के लिए बऊस का साहरा लिया तो पताये क्या होगा तुम लोगों को पेरेंट्च सब्सें करने के लिए बैघंगे हैश करने के लिए नहीं याँ परिवार न प्रलिस्पन! है प्रिंसे को बाँ बुला ड़ इसे कुछ रहा है साइध को बाहर प्रिंसिपल को स्वपल को पहर बुलाओ एक मिस्स की कॉलेज में एक मिस्टर को सीट कैसे दे दी सिस्टर आखिर किया कैसे यह इस तरह कानून को अपने हाथ में लेकर तोड़ो गए तो मेरे साथ मेरे पीछे खड़ी विद्यारती संगठन यहां से पारलिमेंट तक पद्यात्रा करते वे विरोध करेगी आपकी मेरे पीछे देखिए मेरी खड़े-खड़े भैंड बजा गई सारी सिस्टर सारी लड़कियोंने मुझे यकीन दिलाएता कि वो मेरा साथ देंगी सिस्टर लेकिन वक्त आने पर सब नुम दबाद के भाग देंक लुक मिस्टर जेडी सीनू, कवर्मेंट के नियम के अनुसार हर एक विमन्स कॉलेज में चार पसेंट सीट वोइस के लिए अलॉट होती है और हमें भी वो फॉलो करने होंगे हमारे पास एजुकेशन मिनिस्टर से स्पेशल ओडर आया है और इसमें अगर आपको कोई भी एधराज हो तो आप मिनिस्टर से जाकर पर्सनली बात कर सकते हैं प्रिंस्पल मेडम, मुझे क्या जरूरत है कि मैं कोई खत्रा मोल लूँ मुझे तो अपने लेक्चर्स पढ़ाने चाहिए, ना कि यहां प्रोटेस्ट करना चाहिए सौरी मेडम डियर गर्ल्स, अभी आपी जिस रड़के ने जॉइन किया है वो कल तक से फैप्रिकेशन फॉर्म में था, पर आज वो मेरे फोन में भी है प्लीज, प्लीज, सब को भीजूँगी मैं मेल पे भीजने के 300, वाट्सेप पे भीजने के 600 कम ओन, कैश दो और ले जाओ हाँ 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 दिखने में तो चॉकलेट बॉय जैसा लग रहा है लेकिन इसने हमारा कॉलेज जॉइन किया है इसका मतलब या तो ये कोई टेरी चाल चलने आया है या फिर ये हम लड़कियों की जाल में भसने वाला है कॉलेज की गर्स, स्टुडेंट्स अगर मेक अप करके है वो तो समझ में आता है लेकिन जरा इने देखो, उमर पक चुकी है और वो इनके बेटे समान है लेकिन नखरे तो देखो जरा गूड़ी घोडी लाल लगाम जवानी का सावान आकर चला गया अब सजने दजने का क्या मतलब है मेडम, भूल कैसे कहें कि आप कॉलेज की लेक्ट्रार है हाई सर अब जरा इने देखो, शरीर के कपड़े घट गए अब तुभी बता, उपर वाले इनने कैसे संबाले इनका दिमाग खराम हुँए वाव, ग्लामर का गॉट फादर लग रहा है आउट पड़ी बहुत अच्छा है लगता है एक नया इतिहास लेक में आया है हमारे कॉलेज में चलो जितना अच्छा फोटो में लग रहा था सामने से तो उससे ज्यादा अच्छा लग रहा है क्या बोली ना थे यार चल चल कर उसे वेलकम करते हैं क्रिश्णा गर्ल्स का ग्रूप इस तरफ आ रहा है कहीं गैंग अटक तो नहीं है जब तुम्हारा नाम ही कारतिक क्रिश्णा है तो तुम डरते क्यों हो ब्रदर धूर से डैलोग मरना असान है जो नस्दीक होता है उसे ही पता है सैकडों की खुशी के लिए अपनी जान से खेलने वाला एक वीर उचे नहीं पहचान पाया यह अच्छी बात नहीं है अब वाच्छी बनाए रखो फ्यूचर में आगे बडोगे इस्ट्स माई वाड थांक्स लॉड कृष्णा अई लॉव यू हैलो गल्स आइम कार्थिक कृष्णा है कार्थिक कृष्णा है कार्थिक वेल्कम तो द वर्लड उविमन संसार में गौड की बनाई हुई सारी अद्भू चीजों में द मोस्स ब्यूटिफुल क्रियेशन है लड़किया थांक्यू तुम्हारी हाइट शिक्स फीट वेट 76 फीवरिट कालर ब्लाक लड़किया अगर खुबसूरत हो एक्स्ट्रा फेवरिट फील फैशन माया बसार फिर्म के फैशन डिसाइनर कौन है पता है लौट कृष्णा यूर्फ्रेंड है क्या गर्ल्स नहीं फ्रेंड्स हैं लव नौट अनी कभी कोई अच्छी लड़की म हेलो है मैं आपको अल्रेडी जानती हूं आपको भी मैं जानता हूं क्यासे इन फैक्ट आप इसी शहर में रहने वाली हो ना मैंने आपको सिग्दन पर खड़े देखा था बहुत कम सिटिजन्स हैं जो रूल्स फॉलो करते हैं मैंने आपकी फोटो क्लिक करके एफबी पर मैं आपको एक सच्छा ही बता हूं आपको फियान से सूट नहीं करता है वो तो मुझे भी बता है अच्छा देन वाइसो कॉंसेट सुनाने लगी तो रामायन बन जाएगी खोल कर कहूंगी तो महा भारत बन जाएगी इसलिए शॉटकट में कहूं तो ये सिफ सफ समझ होता है बाइदवे आम करती कृष्णा नियों इंट्री इस फोर यू आम वैशनवी लेजर मीटिंग यू फिर्स मीट में ही तुम्हारी मीठी बातों से मैं इंप्रेस हुई हूं थैंक यू कि शहर में एक और हाथसा हो गया है दिन दाहारे पब्लिक के बीच खून हैवानियत बढ़ गई है इंट्रेस्टी तका कारण हरी बाई और केसु बाई है तुम गवाही दोगे क्या आप सिटी पुलिस कमिशनर है आपका क्या रेक्शन है जिस किसी ने आपको ये इन्फोर कि लिए मुझे एक गवाहा ला कर दो तलाखों के पीछे होंगे वो दोनों क्या है कि हैं है वह थापन फॉर्स्ट ये ऑब रिजल्ट डिक्लेर हुआ है क्या सब को लिखा है इसलिए उसने लेटर पर किसी का नाम नहीं लिखा सिर्फ तीन अक्षरों के पीछे लाखों लड़किया दीवानी होकर पागलों जैसे भटक रही है सच कहूं तो इस संसार में उपर वाले ने लड़कियों को बड़ी फुरसत से सोच समझ कर बनाया है शहर की हो या आउटर रिंग रोड की हो लड़की हमेशा यही सोचती है कि उसका मन पसंद लड़का जहां कहीं भी हो उसे आकर मिल जाए मैसूर महानगर में ऐसा सोचने वाली लड़कियों की कोई कमी नहीं है वक्त के साथ साथ रहन सहन बदल गया साड़ी पहना छोड़कर जीन्स पहनने लग गई मेरी नजर से देखो तो लड़कियां कोई खिलोरा नहीं है वो तो नारी शक्ती है इस संसार की खुबसूरत अपसरा है इसलिए मैं आप सबका आभारी हूँ बहुत बहुत शुक्रिया मैं आप सारी लड़कियों का I love you कहना चाहता हूँ लेकिन यह मुमकिन नहीं है लेकिन उपर वाले की बनाई हुई इस अनमोल देन को मैं एक साथ कहता हूँ I love you I love you क्या कहा क्लास नहीं है लेकिन क्योस और किसली आ है अरे तुम लोहों को आखिर हो कया गया है चाहर पेर रख यार इस तरह कहा है भागे जा रही हो अगा कश्ते सबापरारे कंश्या जोर्लिा कार्ति कबड़ी खेल रहा है कबड़ी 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 कबड़ कृष्णा नो प्रॉबल्म ना इन फैक्ट लड़कियों की बीच में अकेला लड़का है मेडम कहीं जिंताता ना हो जाए कि अधिश्वाइब दिखाई उपर वाले दर्शन देखे सब को अपने चक्कर में फसा लिया अब तो तेरे हरेख सीन पर मैं सीटी बजाऊंगा रे उपर वाले हलो हाई यहां किली किसलिए बैठी हूं घर लोटते समय या घर से कहीं बाहर जाते समय मुझे सिर्फ एकी टेंशन है कर्थेक वही तो किसलिए मैं जब भी घर से कहीं बाहर जाती हूं तब हमीशा केशु भाई के लोग मुझे फॉलो करते रहते हैं मेरी सारी वीडम चली करता है आम टोटली फैड़ अप एक दिन तो ऐसा हो जब मैं फ्रीली जी सकूं अपनी फ्रीडम एंजॉय कर सकूं कारतिक कृष्णा वाट सिली गाल ठीक सोच रहा हो हूं यह अग्या है क्या अब ही उठा लेता हूं और सिर्फ एक दिन की परिशानी बची है ऐसा दिन में वो सारी लोग तुम्हारा चोड़ देंगे इट्स ओके ना प्लीज कार्थिक स्टॉप किडिंग कि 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 ...? घ primera कि लृब ऩल्ड़ ज कि व कर दो पर है on कर दो कर दो हइद थिह, फ कर दो हय को जह रो हम बडिस यह लग कि झाल झाल बंगजान तेوس कि अड 스क्स रल्ळ ए 만 खर रlavाल झाल कि अर्द साव्ओाइञ www.t UK खर्ण उर्एन हां पर पर खंग सुम्म नझल करा है! झुझ से जिए! कि अखर कने गॉल्स के डवस्दे यॉज करने में दियुखत मैं प्रेसे को ऐसे हैं आप को में मैं इख बटए मैंने अपनी जिंदिगी में सिर्फ दो लोगों से प्यार किया है एक चाचा और दूसरा तो जिने मैं भुला नहीं सकता और दोनों की खुश्यों के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं जो जी में आयका लेकिन जरा होश्यारी से चोटे भाई को कुछ नहीं होगा अब बेकार में परिशान मत हो चोटू का मुझ तो देखो शादी के नाम से कैसे खिल उठाए एक बार इसकी शादी तो हो जाने दो बार बार बूलने से नजर लग जाती है इत्याहास इसका गवा है अरे यह क्या उस कमिश्णर की बेटी पर नजर रखने के लिका था और तुम मूझ सुझा के आ गए एक नकाप पोश्ट हमारी दुलाई की ये बात अगर भाई को पता चल गी तो हमें अनुबा निको बार पारसल कर देगा सब के चेहरे पर पटिया लगी हुई है ऐसा क क्या हो गया उसकी वज़ा से भाई किसकी उसकी गाड़ी इतनी तेज थी कि हमसे बचकर भाग गई भाई हमने उसका पीछा किया तो गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई भाई बिल्ली के गले में घंटी बानने काम चुहे को दोगे तो वह खुद शिकार हो जाता है इति तुम्हारी वज़े से वापस मिली है तुम्हें अपना बनाना चाहता हूं मैं गाड़ी भेज रहा हूं कम सो इतनी सी बात तो तुम्हारे साथ उसका रिष्टा चुड़ चुका है तो इसमें डर कैसा किसी आवारा के साथ रहने वाली मैं कोई क्यारेक्टर लेस लड़की खता करके नहीं हूं संचहता करके एंगेज्मेंट कर लो इसमें तुम्हारी भलाई है अजस्स कर लो जिंदें के मतलब नहीं करना चाहता है मुझे एश की जिंदकी नहीं चाहिए मुझे बस खुश रहना है उकते हुवे सूरज को और दिल की बातों को कोई नहीं रोक सकता अगर तुम किसे से प्यार करती हो तो तुम मेरे लवर हो ये बात तुम्हें सब के सामने कहनी चाहिए वैशनवी अरे कहां लेके जालो वाइशनवी वाइशनवी वैशनवी क्या है है हलो एवरीबाड़ी आज सब के सामने कहती हूँ कि मेरा भी बॉइफरेंट है और वो है कार्तिक क्रिश्णा आइम लव विद कार्तिक तुम भी मुझसे प्यार करते हो या नहीं कार्तिक इसकी पर्वा मुझे नहीं है पर मैं तुम्हें सच्चे दिल से प्यार करती हूं कार्तिक तुम्हां कहो या ना करो मुझे तुम्हारे साथ ही जीना है और तुम्हारे साथ ही मरना है दिखावे की जिंदगी खुशी की दोरोटी कभी नहीं दे सकती और म बुला रहा है जाकर उसे कहो मैं उसे पसंद नहीं करती वह कोई राणी चाहे नहीं है जो पसंद नहीं है क्या कहा क्रिश्णा दूस्टों को सबक सिखाने के लिए अपनी कमर कस लो ब्रदर लड़की के ना कहने के बावजूत भी उसे जबरदस्ते सिर्फ लफंगे उठा कर देखो भाई कोई भी लड़की किसी लड़की को सब के सामने I love you कहती है और लड़का उसे accept कर ले तो वो हो जाती है उसकी dash तुम्हारा confusion दूर करने के लिए मैं इस लड़की को side में लेके clarify कर लेता हूँ वन मिनिट वैशनवी जो लड़का तुम्हारे दिल में है और जिसे तुम सच्छे दिल से चाहती हो चाहे वो कोई भी हो same here फिर से एक ही बार कहे तो जब तक इस जिसम में चान है तुम मुझसे प्यार करती रहोगी fix and freeze अब तुम मेरा प्यार बन चुकी हो यही है वो नकाब पोश हर कोई चेहरा देखकर पहचानता है लेकिन तू तो नकाब देखकर ही पहचान गया कितना स्मार्ट है तुम इस कॉलेज में जवान लड़कियां पड़ती है बी क्यारफुल ए जल्दी बैट जल्दी निए जल्दी निखिवल झाल आजा आज जल्दी गट इचलो वाय वो वाय वो कर्दिक वाघ किया है कर्दिक अर्दिक कार्दिक कर्दिक कि थि तुम्ने मीरी जान बचाए थी ना जिया फिर तो हम दोस्त हुए और तुम यहां क्या कर रहे हो वहां तु उन लोगों के हाथों कुट्टे की मौत मारा जाता तो लोगों को क्या पता चलता ये सु भाई और हरी भाई की आयाशी की वज़े से कितनी लड़कियां बर्बाद हो गई सिर्फ जीने की एक आस लेकर कितने लोग जिलत की जिलते हुए आंखे बन करके घुट-घुट कर जी रहे हैं उनके दिलों से वो खौफ हटाने के लिए मैं तुझे खुल कर पब्लिक में लाना चाहता था इसलिए उस दिन मैंने तुझे बचाया और तेरे बरे में सब कुछ पता लगाया जिस लड़की को तुपाना चाहता था उसी लड़की को मैंने टागेट बनाया दो फुट पानी पिलाने वाली लड़की के प्यार में तो पूरी तरह फंस गया था अब ये वैश्णवी मेरी है और मेरी ही रहेगी आई! जूट! के कमेन फेलिया में प्याल में जूरे नहीं है ये ओया है कर दे economy फां कर दे में भbesत झाल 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 बच्चों का नाम लेकर तुब बच गया जा मैं मानतो हम उससे बूलोगे मुझे माफ कर दो प्लीस बता कौन है बे तेरा भाई वो बहुत बड़ी तोप है तुर्रम है या गटर का कोई सूर है भीड़ वाले इलाके में छोटी सी गलती पर भी बड़ी सजा देने को तैयार रहते हो तुम लोग दूसरों को मारते हो तुम्हारी वज़े से कितने लोग अपनी अच्छी खासे जिंदगी पर बात कर चुके हैं तू और तेरा भाई उन सभी लोगों की जिंदगी अगर उनके परिवार वालों को लोटा आओगे तो ही मैं छोड़ोंगा तूने चिन लड़कियों की इज़त लोटी उनकी इज शहर की एक रिहायशी इलाके में कुछ लोगों के साथ जगड़ते हुए और मार पिट करते देखा गया था शहर में दैशत फैली हुई है सर कल सिटी में जो लपड़ा हुआ थो उसके बाद से केशु भाई मिसिंग है सर केशु भाई मिसिंग है जी सर अलो है अजो जो चोटे जा जा मेरा चोटू जा जा जाओ देनी चोटरम लादिया अजो चोटे नो भई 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 क्या हुआ है नहीं में भई तेरी हालत किस ने की? मुझे बहुत के मुझे बचा कर ये जिन्दगी दिये उसने वाई लोटा सकता है उसको जारे अब कहने और सुनने के लिए कुछ नहीं बचा ऐसे पापियों को जीने का कोई हक नहीं हर रोज मरमर के जी रहे हैं हम लोग तुम ये पाप अपने सर पर क्यों ले रहे हो इस खटिया इंसान ने तो हम हुज़ों का भी जीवन बरबाद कर दिया है अब हम इसे नहीं छोड़ेंगे नहीं पास नहीं दूर जाओ जाओ हाथ लगाया तो चांस से मार दोना जाओ जाओ अरे छोड़ तुम हमें क्या मारेगा जरा देखो तुम हमें क्या बोल रहा है आज बताते हैं से अपनी स्टाकत अरे मारो ने इसको मेरे संजो कुछवा मैं बरदाश्ट ने कर पारा भाई उसे किसी भी सुरत में छोड़ना नहीं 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 मेरे इस बेजिती का बतला आपको लेना ही होगा भाई तेरी कसम है छोटे तेरी मौत का जिम्मेदार दुनिया के किसी भी कोन में हो उसके इतने टुकड़े करूंगा कि कोई भी नहीं गिन पाएगा अब भाती जे छोटू हमें छोड़ कर चला गया हमारे मरने के बाद हमारी चिता को आग देने वाला हमें अनाधों की तरह छोड़ गया रे बती जे ओ मेरे बती जे हमें चोड़ गया हमें चोटू हमें चोड़ गया हमें कब किस वक्त कैसे मारना यह सोचने का वक्त नहीं है भाई कितनी वार समझाओं तुम सबको पाप भी करना है तो एक हिसाब से करो इतिहास इसका गवाह है जब तक इसकी तेरवी नहीं हो जाती कोई भी तलवार नहीं उठाएगा कोई जुल्म नहीं ढाएगा कहीं कुछ भी होता है अपनी आखें बंद कर लो शांती बनाए रखो इसकी तेरवी होने के बाद तुम्हारे साथ मैं भी चल पड़ूंगा अपने हाथों से काटूंगा उसे हलो भाई कौन है तू बेगिनिंग में ही बैड क्वेशन पूछ लिया मैं देवदू थू भाई नाहीं मेरा कोई नाम है और नाहीं मेरी कोई इमेज है सच कहूं तो मैं कौन हो ये बात माईने नहीं रखती बलकि माईने ये रखता है कि ये क्यों और किसली हुआ तुम्हारे छोटे की वज़े से मैसूर की हर जवान रड़की टेंशन में थी अगर समझदार हो तो एक राइट सलहा देता हूँ एक शहर में दो भाई रहते थे दोनों भी एक से बढ़कर एक थे बड़ा भाई शेर तो छोटा भाई सवा सेर था दोनों ही बहुत कमीने थे अब तो मेरी बात समझ में आ गई ना सूरत दिखाय बिना बहुत बोल रहे हो ब्रता ये मुझे मेरे बाप ने सिखाया है प्रच करके तुने बहुत बड़ी घलती जी हो सकता है अब पूरी फिल्म दिखाना बागी है अभी तो मैंने एक छोटा सट टीजर बता है मैंने तुम्हारे छोटे भाई को होश में आकर संभल जाने का एक ऑप्शन दिया था लेकिन उसने मरने का ही चांस ले लिया बाई के तेरामी तक का तुझे टाइम देता हूँ दुनिया का जो कोना तुझे पसंद है छुप जा उसके बाद जब सामना होगा तब तु इस दुनिया में पैदा क्यों हुआ ये सोच कर तु बचताएगा अरे बाप्रे ऐसा है क्या ना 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 एक मिनिट भाई तुमस को स्टैंड अप पार्टी करनी है तो कर लो जो लड़के पढ़ाई करते हैं वो यहां तो क्लासरूम में होते हैं या अपनी गृर्फ्रेंड के साथ सिने माहल में होते हैं लेकिन तुम बिल्कुल डिफेरेंट हो पुलिस के स्टड़ी में बैठे हो चलो सिधर्य कोल्ड प्लडेड मडर कहते हैं एकनिक की पहचान अभी आपको हुई है क्या सर जवान लड़के लड़कियों को जब बे रहमी से मारा गया उन पर अत्याचार किया गया टाइम पास के लिए जब जवान लड़कियों को उठा कर उनका रेप किया गया तब कहा थे सर आप में अभी देखो तुम्हारे पेरेंस लंडर में हैं तुम्हें क्या लगता है मैं से तुम्हारी बातों में फस जाओंगी मैं भी तो देखो तुम्हारे और उसके बीच क्या चल रहा है देखो बहुत ही शरीफ लड़की है कम से कम उससे तो छोड़ दो प्लीज आपकी चाने वाली अमेरिका की है वो बिचारी तुम्हारे चायम के साब से अज्जस करके तुम्हें प्रपोजल्स बेज रही है इसका मतलब जानते हो वो तुम्हें फसा रही है मैं जानना चाहती हूं कि वो कौन है वो बच्पन से ही मेरी बेस फ्रेंड रही है मुझे अगर किसे से प्यार होता तो मैं तुम्हें नहीं बताता तो और किसे बताता लेकिन यह मैसेज और टेक्स्ट किसने किया है यह जानने के यह लड़की बिलकुल सही है क्या तुमने उसे कॉल बैक किया या अड्रेस बता किया कॉल बैक करता हूं तो रिस्पॉंस नहीं मिलता उसका एड्रेस प्रूफ भी नहीं है तो फिर सोचो मैं उसे शादी कैसे करूं ओ अच्छा हमारे सामने एक्टिंग कर रहे हो लायो तो का बोल्ड हो गया जिस दिन मेरे दिल को सही लगेगा तब मैं सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगा वह मैसेज क्या है वह डेप्ध क्या होती है अरे बाबरे इस शरीफ पार्टी को फिदा होने का यह पक्का फ्लैट गेम है अच्छा प्रूफ की क्या जरूरत है जो तुम्ह हमारी फ्रेंड्शिप को एक्स्प्लोर करने के लिए ही मेरी लाइफ कंपड रही है तो फिर लॉव करने का टाइम ही कहां बचता है अगर तो मच से प्यार करोगे लाइफ लॉंग तो मैं तो में हमेशा खुश रखोंगे विद्या तुम कार्थिक से एक एक्सिडेट में मेरे मॉम डेट की डेथ हो गई थी तब से अंकल ने मुझे बेटी की तरह पाला और कार्थिक ने भी हमेशा मेरा बहुत अच्छा खयाल रखा है कल मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे उससे प्यार होने लगा है सोचने लगी कहीं उसकी लाइफ में कोई और तो नहीं लव का क्या मतलब है उसका डेफिनिशन क्या है यह सब मुझे तब समझ में आया जब से मेरी जिंदगी में कार्थ बहुत अच्छे आइम वेरी हैपी लाइफ पार्टनर चुन रही हो वाँ अप्रिशेट डैट कार्थिक इस बेस्ट फॉर यू चार दिन बाद तुम्हारी बर्डेव पार्टी है उस सेलिब्रेशन में इस ग्रेट न्यूस को बिल्कुल ग्रेंड तरीके से ऐलान करूंगा ना इस बारे में बात मैं खुद क आखों की खुशी मुझे सबसे पहले देखनी है यह ममी की डायरी है ममी ने जाने से पहले अपनी बेटी के लिए अपनी सारी फीलिंग्स को अपनी इस डायरी में लिख दिया था ममी पापा ने जहां शादी की थी वो चाहते थे कि मेरी शादी भी उसी मंदिर में हो इसलि मिस्टर माइकल कैंसल आल माइपॉंटमेंट्मेंट्स विकॉज हम कल ही इंडिया जाएंगे बेटा अंकल मैं बच्ची नहीं रही आप यहीं रहिए हमारी टेंशिन मत लीजिए मैं और काव्या कार्ति को किड्नाप करके उसके पिच्छर आपको भेज़ देंगे किड्नाप यह रहाँ टेंट्रा में अपनी थे आपको अपम कर दो इसालत में पैंट की सूझ रहे हैं चलो निकलो अरे आपको छोड़ो मां बाइपनी सुनामी सुनामी ओमाइपको को जाए अश्गॉ मतलब सदनी सुनामी कर नाम निया तो तुम भी घबड गई ना कर्तिक अमेरिका में हमेशा आता रहता है तुम्हें पता है नो कोई मेरे साथ द्हुका करता है तो मुझे गुस्सा आता है अच्छा अच्छा इसका भी करा रखना पड़ेगा तुम्हारी जिगरी दोस्त काव्या की यह सगी बड़ी बैन है और मैं इसका सगाजी जाहूं जब यह सो जाएगा और अचानक से सुनामी आएगी तो अपने आप प्री हो जाएगा हुँ चल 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 बार और खेलतें इस बार टेल से आना तो अम दों इसकी पन्ट उतारेंगे बिल्कल बिल्कल जाड़ तेल दौरों में उतारेंगा भाई आप छोड़ दोना हो गया ना हाँ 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 नजर वहाँ टिकी है पसंद आ गए क्या चल लें है इरादा बना लिया है है जोल्डी शॉप शेघ्र आए और हे उस्तिस घृश्ट सब्सक्राइबрах य tadi सब्सक्राइब में छुए diffus कान अगले में इधर अधर तेनंस और शर्व कई रहाँ अमारे साथ में रहने वाला अब वो इ अचुक्राइब हूं तो तुबू के साथ मिलकर कार में पूरा गाउं गुमेगा तुम लोगों के आने की खुशी में तुमारी दीदी जो है ना वो कीचेन से नहीं निकलने वाली सब्सक्राइब को इन दो है ऐसा लगता है से हैट्टेल की परवान यह मैच फिक्सिंग के लिए आई अच्छा हूं तो फिर मैं ही कर देता हूं किसी से तरती नहीं हूं थिंमत तथ छोड़ कर दिखा कि ओ ऐसी बात है क्या तुझे चुए बगार तेरी सारी इजदत उतार दूंगा कि सारी दुनिया के सामने मैं क्या चीज हूं अब तुम्हें बताता हूं तू मेरे साथ कुछ नहीं कर पाएगा मुझे ललकारने का अंजाम क्या होता है यह तुम्हें पता होना चाहिए अपने अपने मोबाइल में इस तमाशे का वीडियो बना लो ताकि याद रहे मिर्स उना झाल, क्योर सारी यह यह जो अपने मुण पर्फ़स्ट commenceि 팔 vein मिर्स प्लाओ से रहे हो तुम्हें रहे धमित। किया हुआ? करतिक किसो भी वा किया था? विद्या कहा है? विद्या कहा है? हम दोनों की बच एक जैसी नहीं है तुम्हारे चैसी वाच खरीदोंगी तो दोनों वाच सेम हो जाएंगी फिर हम इस दुन्या में एक होकर सेम टाइम पर जीएंगे, सेम टाइम पर मरेंगे इस शहर में हर एक मिनिट पर एक खुन होता है पूरी सोसाइटी में डर चाया हुआ है सर चाये वो कोई भी हो, सारे लोग डरे हुए है मरना या मारना इस प्रब्लम का सोल्यूशन नहीं है सर डर, सुआर्थ, लालच, हैवानियत इंसानों पर कहर ठाने वाली हैवानियत सर पता नहीं, कहीं से आकर यहां पर बसे हुए केसु भाई को मैंने लोगों के सामने बे नकाब चारतेक तुमने जो किया वो सही था या गलत इसका फैसला करना मेरा काम नहीं है सरकार किद्धी हुई एक खाकी पहन कर सीने पर गोली खाते हैं हम लोग आज इन दोनों भाईयों की वज़े से सर जुका कर जी रहे हम लोग अगला हरी भाई ही सही इस शहर में कोई भी गुंदा नहीं बचना चाहिए सब को शूट करो गो अहेड रामायन उठा कर देखिए और उसे पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि राम जी खभी परसनल प्रॉबलम था ये भी ऐसा ही है मैं भी अगर उन्हीं की तरहा हतियार उठा कर उनका सामना करने निकलूँ तो फिर ये शहर शहर नहीं रहेगा समशान बन जाएगा मुझसे जो गलती हुई है उसकी क्या सजा है ये फैसला कीजिए तुम्हें अरेश्ट करके अपने कमिशनर की वर्दी पर दाग नहीं लगाना चाहता तुमने क्या किया मुझे कुछ नहीं पता तुम जा सकते हो मुझे अरजेंटली यहां क्यों बुलाया तुम्हारी गर्फिन बनने के बाद मेरे ग्लैमर में कमी आ गई है उझे ब्यूटी पर्ला ले चलोगे चलो कोई विद्याबलन नहीं हो अच्छा तुम्हें पस्नालिटी में विद्याबलन चाहिए विद्याबलन चाहिए वट्स रांग विद्यू घर से निकलती हूँ तो मैसूर का हर नौजवान कहता है कि काश में उसे मिल जाती आगर क्यों तुम अपने जगड़े में मुझे मोहरा बना रहे हो मैं मानता हूँ कि मैंने प्लैन किया था लेकिन मेरा प्यार जोटा नहीं है कॉलेज में आने से पहले ही तुम्हें देखकर अपना मान दिया था मरने वाले दरिंदी को पानी पिला कर उसे जान देने वाली पागल लड़की मेरी जिन्देगी का पहला हसीन चेहरा एक लड़का एक लड़की को चाहे इसलिए किसी खास मौके की जुरूत नहीं है क्योंकि आज तक मैंने किसी लड़की से प्यार नहीं किया सिवाए तुम्हारे घर आ गया है जाने का दिल नहीं कर रहा है कोई बात नहीं है मेरी बेटी मेरी जान है मेरी लड़की ने जिस लड़के को पसंद किया है उसे उसका लाइफ पार्टनर बनाने में हमें कोई अतराज नहीं Now I am confident वो तुम्हारे साथ बहुत खुश रहेगी दो जवान बच्चों के साथ एक बाप को इस तरह खड़े होकर बात करना शुबा देता है मैं पुराने जमाने की मा नहीं हूँ मेरी बेटी इसके साथ खुश रहेगी यह मुझे पता है दोनों एक दुज़े के लिए परफेक्ट है She's all yours Hey, सब लोग शहर का कोना कोना च्छान मारो हमारी दहशत से वो जरूर बाहर आएगा फिर देखते हैं उसे हमसे कैसे बच पाएगा अब यह सब होना मुश्किल है भाई मैं सुर में हमारी हवा निकल चुकी है अब हमें देखकर कोई नहीं डरता भाई कोई अपता भी नहीं डरता सेटलमेंट का काम भी नहीं आ रहा भाई कोई कभजा का काम भी नहीं दे रहा भाई वो कार्थिक रात रात हीरो बन गया भाई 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 अंदर जा के देखो ना भाई गणेश को मैंने पहले ही उसके घर आये बेढ़िया ना पंडे की तरह मजे लेकर खा रहे हो सुनो भाई असली घी भी दो जल्दी एसे क्यों दिख रहे हो भाई मैं हूँ तुम्हारा दुश्मन तुम्हारे भाई की मौत के बाद सोच रहा था मेरा असली काम तो हो गया लेकिन तुम्हारी दी होई वार्निंग बोनुस के रूप में लोटानी बाकी है यही सोचकर मैं यहां आ गया तुम्हारे भाई की मौत एक इशारा है उसे देखकर अपने अपको बदल लो शांती से रहोगी तो ठीक वरना तुम्हारे नाम का शंक बच जाएगा और उसके बाद तुम्हारी आत्मा को शांती नहीं मिलेगी बलकि भूद बनकर पूरे देश में भटकते ही रहोगे अच्छा डारेटर के पॉइंट अफ यू से तुम कोई नेसेसरी प्लान बनाने में जुटे हुए हो वो पूरा होने तक इधर उधर भटक कर अक्शन लेने से बहतर है एक जगा बैट कर सुचोगे तो फूड फ्री, बैड फ्री, टोटली टेंशन फ्री वरना ये लड़की यहां बैठी है, माई लव, जीना या मरना मेरे साथ फिक्स, तुम्हारे 13 डेज पूरे होने तक यह यहीं रहेगी एक बात जानते हो, शेर को दूर से देखने में ही भलाई है, नजदीक जाकर हाथ फेरना खतरनाक होता है, इतिहास गवा है इतिहास सच कहता है चाचा जी, शेर के सर पर हाथ फेरोगे, तो सीधा आप पर जप्टेगा, शाबाश, ये कहकर तूने मेरा रास्ता खोल दिया एग्रिमेंट करना चाहो तो मैं रेडी हूँ दिमाग का बहुत तेज लड़का है ये, बुझता दिया तेज फड़ फड़ाता है, इतिहास गवा है दिया चलेगा या चला कर राख करेगा, या आनिवाला वक्त ही बताएगा भाई, आप बोलो तुसका रास्ते में इखेल खत्म कर दूँ तेरा दिनों तक कोई कुछ भी नहीं करेगा हमें हाथ लगाने की जूरत नहीं है, बस इन्फार्म करना है भाई ऐसा कौन है वो पर बोलो तुसक रास्ते में यो खत्म कर दो के लिएग गास्ते नहीं है पर मौनें आपक करेगा ब्रेश कर दो टूरो खत्म कर दो कर दो खत्म कर दो हुआ है यह इन्विटेशन तेरी शादी है शादी ब्याकी नौटंकी खेलने का मेरे पास टाइम नहीं है कोई बताएगा यह है कौन यू किंग अफ माई सूर सबको कटवाने आया हूं यकिन नहीं हो रहा है इस तरह के दंदे में लड़कियों की क्या जरूरत है रखवाली के लिए बेवकूफ तुझे पताने तु कहां खड़ा हुआ है बेसिक क्वेशन का मिलता है बेसिक रिप्ल तुझे दिखाए नहीं दे रहा है अग लगती है तो फायर ब्रिगेट बुलवाते हैं गोली लगती है तो सूर्या भाई का बोलाते हैं हमारे इलाके में हमें आके दिखा रहा है कोई गाउं बेशता कोई ठंडा बेशता मैं हूँ एकदम कूल यो ब्लड़ी फूल समझद मैं भी इस एलाके में धंदा करने आया हूँ एक बार मेरे माइंड में अगर कुछ फिक्स हो जाता है ना तो मैं उस पर ब्लाइंडली चलता हूँ है इसे 500 के दो नोट दे दे स्टेंडर्ड भीकारी लगता है मैं किसी का ऐसान लेकर जीने नहीं आया हूँ यहां पर समझे फिर मैं मैसूर में सिर्फ एक पॉइंट लेकर आया हूँ इस पूरे शहर को मैं पिशाफ करवाने आया हूँ वो सब लोग करते हैं तू क्या नया करवाएगा हमारा स्टेंडर्ड क्या है तू जानता है पोजिशन में पावर में हो या बाहर सेंटर में हो या स्टेट में म तो मुझे अपॉइंट कर लो ठीक है तू भाषन चालू रख मैं कोई सुपरस्टार तो हूँ नहीं होता तो ना कर सकता था पर मैंने हां कर दी इसलिए तो आया मेहनत तो मेहनत है सेम टू सेम मेरी बातों का कोई सिर पैर रही है लेकिन फिर भी हर किसी के समझ में आ गई आपका स्वागत है भाई आपका ओटोग्राफ दो ना भाई अरे सुन तो मैं भी तुछ से मिलने के लिए बहुत बेचेन था इंफेक्ट आगे क्या करना ये जरा समझा दे आटोग्राफ मिल जाएगा कई पिरों से कोई अच्छा क्याम करने की सोच रहा था अब मौका मिल मैसूर और मुझे सुर्य वाय बनगर चमक ना है अब आगे क्या करनाए सबसे पहले इस राजा को छाहिए हुं चाहिए क dumbbell की निया अछाहिए कि रानी उल्रणी ब से बढ़े के लिए हरी भाई की वनन ओनली सिस्टरा लापता हो चुके केसु भाई मिल गए हरी भाई के छोटे भाई की हत्या पेपर में यूज है भाई अब ये क्या है एफेम रीडियो भाई वास्ट फंडा है पता है खाना खाते समय इसे बजाओ तो अच्छा लगता है ये बहुत हाट है गुरु अब मा सहन नहीं कर पाये और हरी भाई को हाट अटेका गया है इसलिए केसु भाई की तरह होने तक हरी भाई का आतंक रुक गया है और वो लोग 13 दिनों का शोक बनाने के लिए अपने बिल में घुस गय है इसलिए 13 दिनों तक शेहर में कोई आतंक नहीं रहेगा खुश्या बनाई है जाए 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 लापता हुई लडगी अगर सामने आजाए तो तुरंथ कैच कर लेना चाहिए अरे पर मुझे घास नहीं रही अब वो सिर्फ आपकी प्रपोसल के लिए वापस लॉट कर राई है अब ज्यादा तेरे मत करो भाई अटाइक हाँ हाँ हाई लाव यू करही तो मिले और आई लाव यू पर कह दिया एक घंटे बात कहूं या कल कहूं या इक अफते बात जब भी कहूंगा सेम फीलिंग होगी जो मैं सोचता हूं वही कहता हूं जानते भी हो मैं कौनों बताओ ह अरी भाई की चोटी बहन अच्छा अरी बाई की चोटी बहन लड़की नहीं है क्या उसे मर्द नहीं चाहिए इडियूट भाई तो बढ़िया है अरे सुनों वुजूस इधर दो तुम तो बड़े तोपची हो ना पैग लो जब शराब अंदर जाती है तो इंसान अपने वो चड़ो वो जूस दो आयर के साथ अपने आपको भी देखना पड़ता है और उन्हें छोड़कर अपनी जिंदगी का रंग रूप बदल कर मैं ही सब कुछ हूं मेरी ही दूसरी तुम्हारी पत्नी कभी देखा है इन दोनों का दिल कैसा होता है मैं सच कहूं तो हम जिस दिन लड़े थे उसके बाद आज हमारी यहां बाचित हो रही है अब तक हमेशा बीजी रहने वाले तुम लोगों को तुम्हारे बाल बच्चे कितना मिस कर रहे होंगे इस बात को जड़ा सोच के देखो सुबहा निकलने वाला सूरज अपनी जगा डूब जाता है लेकिन तुम लोग केसु भाई के कहने पर किसे उठाना है हरी भाई के कहने पर किसे मारना है डे और नाइट बस यही सोचते रहते हो बाहर के लोग तुम सब लोगों को क्या कहते हैं पता है? रावडी, गुंडा, लफंगे, छे बाहर के लोगों के सामने अपनी दादा किरी दिखा कर किस के कहने पर किस की चान लेनी है कब किसके हाथ से मारे जाओगे यही सोच कर टेंशन से मरना है या फिर अपनों के साथ खुशी से जीना मरना है सोच लो, लेकिन नहीं सोचोगे सौरी यार, इमोशन में ज्यादा ही बोल गया चलता हूँ भाई अब मैं जाकर सुकून से सो जाओँगा अगर मेरी बातें गलत लगी हो तो कभी भी आकर मेरी करदन उड़ा देना और सही लगी हो तो इनसान बनकर जीने की कुशिश करना आरे आओ न, आओ क्या हुआ, बोलो चित्रा चित्रा अंदर है तो जाओ क्या जाओ जाओ न, जाओ येस हम बाक्टोर एंट्री हम न, लब दोर एंट्री मुझे तुमसे कुछ बात करनी है या तेल मी अच्छुली अच्छी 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 तुम मेरी कमर देख रहे हो मैंने तो नहीं देखी अच्छी तुमने मेरी कमर देख रहे हो अच्छी तुमने मेरी कमर देख रहे हो मैंने तो नहीं देखी तुमने मेरी कमर देख रहे हो मैंने तो नहीं देखी ठीक है बात क्या है वो बताओ किस चाहिए वो भी लिप लॉक एक घंटे तक क्या करोगा और दे दिया तो क्या करोगा कर दूगा लिप्स वन हावर लिप लॉक में थ्री थाउजन कैलरीज बार्न होती है जाहे आस्वन तूटकर जमीन पर गिर जाए देखरे वाले देखकर या कोई दुनिया ही छोड़ कर क्यों चला जाए बाट वन आवर मुझे पूरे एक घंटे तक तुम्हारी किस चाहिए तो तुम अपनी जिद नहीं छोड़ोगे क्या है और अठीज गया कि अशचीए मजय आप से इंपॉर्टन टोपिक पर अर्जंट्ली बात करनी आपकर्नी जीजु के बारे में मुझसे हम बारे में उस अत्रंग ये केकडे के बारे में राइड चलो अभी हम लोग थ्री आवर्स का पाइटिंग गेम खेलें क्या चित्रा मेरी बैन है दुबारा इसकी तरफ देखना भी मत तेरी बैन को साथ लेकर गुमुआ था तू क्या उखाड लेगा हरी हरी भाई हूं मैं तो क्या हुआ तू हरी है तो मैं सूर्या हूं सूर मेरी पावर को जानने वाले हर एक शक्स को इस महसूर शहर में मैं एक-एक करके वापस भेज देता हूं तुझे भी भेज दूगा अगर आपने इन पर हाथ उठाए तो मैं आपनी जानते दूंगी सूर्या मेरे भाया मेरे लिए सब कुछ है भाया मैं ये बात आपस भी कह करती हूं सूर्या के बेना में नहीं चीज़ा करकी भाई हमारे गैंग में काम करने वाले एक-एक करके जा रहे हैं भाई कुछ करना पड़ेगा भाई इसका कारण वो कार्तिक है उसने सब के उपर अपना कंट्रोल कर लिया है अब हरी भाई का नाम सिर्फ नाम बनके रहे मेरे जान से प्यारे छोटे भाई को मारने वाला कार दिखाए और उसे खोने के बाद मैं हर एक दिन ज्वाला मुखी जैसी आग में लगा तार्थदक रहा हूं इंतजार है सिर्फ उसकी मौद के काउंटडाउन का मेरे भाई को मुझसे चीन लिया मेरे बिजनस को चौपट कर दिया मेरी इज़त को मिट्टी में मिला दिया उसी ने दिखाऊंगा मौद क्या होती है उसे दिखाऊंगा मेरी खामोशी जितनी साइलेंट है मेरा बदला उतना ही वाइलेंट होगा सर्व आपका इफेक्ट उन लोगों पी जियादा नहीं हुआ है उन्हें वेरा नाम नहीं बताया क्या उन्होंने आपके नाम पर द्यान नहीं दिया सर्व मैं लाइब शो नहीं दिखाना चाहता ये फैसला मैं पहले ही फिक्स कर चुका हूँ जो मैंने शुरू किया उसे आखों से देखने और कानों से सुनने के बाद वो कभी नहीं भूल पाएगा तो ऐसा क्या कर लोगे सवाल गलत नहीं है पर मैं समझाता हूँ अगर बुलट निकाली तो तू मर जाएगा और बात करना शुरू किया तो वो एक ड्रामा बन जाएगा किसी को मारते समय मेरे हाथ से क्या हो जाएगा किस पर क्या कहें तूटेगा यह मुझे भी नहीं पता सब कुछ बिगर जाएगा अब मैं तुझे अलग बात सुनाता हूँ जरा सुन सरक पर एक कुट्टा चलते हुए जा रहा है और उसके ठीक सामने से एक बिल्ली आ रही है तो तू क्या सोचेगा बिल्ली रस्ता काट गई सोचूंगा इसे कहेंगे रिस्क लेना अब इसी का उल्टा सुनाता हूं जरा सुन पहले बिल्ली रास्ते से भागते व इसकी दो, अंदर चलो, लेडिस प्लीज बाहर जाएंगे, क्या प्रॉब्लम है डॉक्टर, कबर में थोड़ी मोच आ गई है, दवा लिख दिये, खिला दीजेगा, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, मुझे में इरिटेशन भरा है, जिससे सिर्फ अटा जा रहा है, पूरी तरह पागल हो चुका हूं मैं, इन तेरह दिनों में मेरी टेंशन कम नहीं होगी, डॉक्टर, उसके बाद, जिसने मुझे टागेट किया है, उसका खून देखने के बाद ही, मुझे आराम मिलेगा, तब तक आप जिन्दा रहे पाओगे क्या? तुम इसकी बातों पर ध्यान मत दो, बस कैसे ठीक होगे ये सोचो, अगर धन दौलत चली भी जाए, तो कोई फरक नहीं पड़ता, मेहनत करके भाई फिर से कमा लेंगे, लेकिन जान चली गई, तो सोचिये क्या होगा, इसलिए, जिस किसी ने भाई को टार्गेट किया है, छोटे की तेरवी होने के बाद, उसे नरग दिखाने के लिए, स्ट्रॉंगली डिसाइड करना पड़ेगा, So, at the end of the day, सारे टेंशन साइड में रखकर, एक फुल बॉटल लगाकर, आराम से सो जाओगे ना, तो एटलिस्ट बॉड़ी बेन तो कम हो जाएगा, बापरे, भाई की हालत देखकर लगता है, बहुत जल्दी उपर जाने माँगे, बाद में हिसाब किताब हमी तो देखेंगे, सही कह रहे हो, बिल्जूल के समाल लेंगे, पकवास बंद करो, लालच बुरी बला है और तबाही की निशानी है, इतिहास गवाँ है इस बात का, चेहरे पर मूझ और फ्रेंच कर डाड़ी रखनाई काफी नहीं होता है, दिमाग भी चाहिए, पूरे मैसूर में अपना टेरर भैलाने के बाहर, वो कार्ति मुझे टागेट कर रहा है, मन करता है कि उसे कच्चा चबा जाओ, अरे दिन रात उसके बारे में सोचेंगे तो दिमाग खराब हो जाएगा, शान दिमाग से कोई प्लान बनाते है, ऐसे ललकारने वालों का इत अराम से अले कि अपने खराब है, जरा सी भी आवाज ही ना, तो अब कमीना उठ जाएगा, इसे शहर से बाहर लेकर जाना होगा तिमाग से काम लो, साइलेंटली काम करोगे तो काम्याभी मिलेगी, इव्तियाहाज कवाँ है, देख जा रहे हो, गाडी में डालो, रुमियो अरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 विश्णा हरे हरे रे रामा हरे रामा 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 हरे हरे जै हो विंडावन बाबा की ए हरी, हाव आर यू दोनों भाई अलग हो चुके हो क्या आज दोनों साथ में नहीं आये या फिर कहीं पावर तो नहीं फेल हो गया नहीं बाबा, आज कल हमारे हरी भाई को बहुत प्राबलम हो गई है बाबा दरसल कल के एक छोकरे ने मुझे बागल बना कर रखा है इसलिए आपके पास आये हूं बाबा जहां खुशिया होती है वहां दुख भी होता है इसलिए सीक्रेट मेंटेन करना चाहिए तवी जीत और खुशिया मिलती है यहां का जो मैटर है उपर आकाश में जाकर उथल पुथल हो गया है सालेंट बे रहने की वज़़े से वायलेंट हो गये हो तुम इस समय तो भगवान भी तुमारा साथ लिएगा मैं क्या करूँ बाबा तुम अपने बीवी बच्चों को छोड़ कर करने चले हो किसी भी तरह से मेरी मुश्किल आसान कीजिए और मुझे बचा लीजिए एक बार मैंने प्लूटो की साधना की तो फिर वो दो हिस्सों में टूट जाएगा क्योंकि प्लूटो डे के बजाए नाइट में जाधा पावर्फुल बन जाता है तो फिर अब हमें क्या करना चाहिए बाबा नाइट उने तक वेट करना पड़ेगा नाइट होने से पहले कि सारी तेयारी आप से मिलने के लिए लंडन से कोई बहुत बड़े क्लाइंट आये हैं उन्हें बुला लूगों को मैं बहुत पसंद करता हूं इतना ही नहीं मुझे लंडन वाली लॉलीपॉप भी बहुत पसंद है जल्दी लेकर आप जाओ नमस्ते बाबा नमस्ते लंडन में सब खेरियत तो है सब खेरियत है बाबा मेरे बॉस एरिजॉन कंपणी के सीओ जगदीज दानेश जी बहुत बड़ी मनी डील की बात करने के लिए आये हैं मनी डील या तो फिर बेकार में टाइम क्यों वेस्ट करें चलो आओ मैं आपके बारे में नेट पर देख चुका हूं ची बेकार लोग नेट छोड़िये ना वो कहते जादा करते कम है और मैंने व्रिंदावन बाबा के आश्रम के लिए बहुत अच्छी जगह देखी है आप मुझे लड़की लग रहें बाबा मैं तुम्हें वह देख रहा हूं क्या मैंने अपना सब कुछ त्याग कर इसी रूप में ढालिया है आपकी फ्रेंक्टेंस मुझे अच्छी लगी मैं करोड रुपए आपके आश्रम को डोनेशन देनी की सोच रहा हूं नाइन डब कहां कहां टच होता है बहुत अच्छे सामु सर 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 सीन का स्क्रेप्ट स्क्रीन प्ले डिरेक्शन के साथ साथ यहां तक ही एक्टिंग भी मैंने की है सर इसके बदले से पांच है सर देखो भाई जब मैं फिल्म स्टार्ट करूँगा तब तुम्हारे टैलेंट के लिए प वरिंदावन बाबा को प्रणाम यह यहां क्यों आया यह बाबा को कैसे जांगा है बाबा हमारी सभी समस्याओं की जड़ यही है इसे आश्रम से बाहर निकालिए अपनी नजर का चश्मा बदलो सब अच्छे दिखेंगे इंसान इंसान से मिले तो परहिस कैसा यह दोनों म शिव भक्तों के लिए शिव रात्री होती है तो क्रिष्ट भक्तों के लिए क्रिष्ण रात्री क्यों नहीं गर्स यू प्लीज आरेंज अकॉमोडेशन फार देम बाबा वो बात नहीं है बाबा यह कैसा बाबा है जो पैसों में बीगता है क्या हुआ ओवर नाइट में आकर बाबा को परिशान किया इसलिए शौक हो गए क्या अगर गलती पकड़ ली जाए तो बात पलड़ देते हो इतिहास गवा है तुम्हारे रुटीन टॉचर में रुखाबटना आ जाए इसलिए छोटा सा सप्राइज था नाग मनी को मास्क लगाकर रखना और नजरें वीची अ दर तक करें को बान माहरें बाद बाद करते हैं कि यह गड़िए हम आश्रो लोया रिक्ला कर्ता कर्दून कुछ सब्सक्राइब कि बाबा अहां हां हां राश्रम में यह भजन किरतन तो कॉमन बात है वरिंदावन बाबा के आश्रम में कृष्ण रात्री का सेलिबरेशन कैसे होना चाहिए चक्कु किधार जैसा होना चाहिए परन्तु बाबा यह आश्रम है यह नौटिंग की करने वाली कोई कंपनी इसका टेस्ट तो जड़ा देखिए नया इतिहास रचना है त कॉपरेट कर दें तो कागल भट जाएगा और स्टेज चमक उठेगा अगर तुम सब रेडी हो तो यह विरिंदावन भी रेडी है 7 ihrem प्यूती बटर हनी ही आम मेला नाग मनी मैं हुँब्यूती बटर हनी प्यूती बटर हनी अंग अंग में हरसकी चाशनी सर्वी में हीट बनी कर्मी मैं विंटर की तारू का क्वार्तर मैं हूँ जानी जसे चंदबाटे चांदनी, वैसे ही सब गिलिए मैं बनी जानी जानी, तुह है मीठी हानी, जरा चखने, दे चखने, दे टेस्ट तेरा औरे सुनी लाटी नाग मली, सब्की चिन्त मली लाटी नाग मली, सब्की चिन्त मली मामोली समझुना तुम्मै रसकी बनी दारू जन्नत दिखा दू, सबको ठुमका ऐसा मारू इस पे महर हो जाओ, लाइफ को मैं सवारू दिल चीज क्या है, उस पे तन्मन भी अपना वारू इश्क करूँ, ऐसा रग रग में उतारू आशिकों में तुछ को मैं टॉप बना दू इन रात तेरा ही नाम को करूँ, सोने चांदी से मैं तुछ को सवारू रात ती नाग मडी, आयता मैं भुसोडी रात ती नाग मरी, आयता मैं भुसोडी सब्सक्राइब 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 यह बोड, है जवां सारे सब मेरे बीचे मर्दे एक तू ही है ब्यूटी पोले है सब दिबाना एक ओरी तेरा टैटू है मस्ती का खाजाना आइटम तू है तेरी जाना जक्रास स्वर्ग दिखाए तेरा हुसने अंदास तेरी जबानी है तालू का गिलास आद तुझ को पी जाओं आजा मेरे पास नाती नाख मडी बला दूसां सभी नाती नाख मडी बला दूसां सभी छोटू की आत्मा की शांती के लिए सच्चे मन से पुजा करो तो अच्चे में चला गया है उसे तुम्हे सुनो हमारे छूटू को मौत की घाट उतारने वाले के तिन पूरे हो गया है मैं सुर चलने के तयारी करो अब वहीं उससे निपटेंगे चलो सब लो कार्थेक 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 नहीं रुक जोस्तर बतीजे हमें छोटू के मौत के सेंटिमेंट्स नो जाकर भागने के लिए उसने ये खेल रचा है पर खेल कर कोई बचने लेकिन उससे पहले हमें इस केकड़े को मारना है वह सकता है तेरी धंके से पब्लीक डरे यह धंकी मेरे सामने नहीं चलेगी जिसे कि सोचता हूं उसे काटकर फेंक देता हूं आउसफुल का बोर्ड लाकर आया हूं कैसा लगा रहे मेरा डाला बढ़ी है और देख मैं खुद तेरे सामने खड़ा हूं छूपकर रेस नहीं लड़ रहा हूं इम्मत है तो सामना चान यह बात नहीं करा क्यों बात करने के लि जाचा इन तेरा दिनों में मैंने अपनी जिन्दी की नरक की तरह पिताई है आप शिकार सामने हैं तेरे भाई की तेरवी करने के बाद तुझे जाकर गरीबों को खाना खिलाना चाहिए वो छोड़कर तु यहां पर डायलॉग क्यों दे रहा है तेरे दस लोग मिलकर मुझे दस पंच मारेंगे तो उन दस को मेरा सिर्फ एक ही पंच काफी है अगर उनकी मौद कन्फरम नहीं होई न तो कसम उपर वाले की तुझे एक ही बार में दहशत का सीन दिखा दूँगा शाबाश मर्द है बेदूर ये युनिवोसल फैक्ट है जब सामना करने का सोचा ही है तो फिर लेट किसलिए चला जाए अगर तुझे मैंने यही नहीं गाड़ दिया तो मेरा नाम हरी आई ने हाई हाई बाल किस्वत्त और सुप यहाई एप घुछ तुझे तुझे पर दो दो वो तो पर हाई परसुप चल्या परसुप परसुप झाण बढाए हाज थाण था राग तो अढाई हाण प्रोब झात प्रोब ग्रोब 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 ख्रोब शेकन झाए हाण कार्दिक क्या सोचा था तुने मेरे भाई की जान लेने के बाद तुझे मेरे कहर से तेरे दोस्त बचा लेंगे मेरे घुसे से तो तुझे भगवान भी नहीं बचा पाएंगे उसे लेकर ओ अभी इसी वक्त तेरी लवर पर पेट्रोल डाल कर जिन्दा चला तुझा फिर इसे तलबते हुए अपनी आखों से देखना पेट्रोल लाओ कार्दिक भया कार्दिक देख पहले इसे मरता देख उसके बाद तेरी पाएंगा कार्दिक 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 तुम मार खाने के लिए पैदा नहीं हुए हो अरे कोई भतीजे को समालो अपने हाथ में रिवॉल्वर लेकर तु खुद को शेर खान समझ रहोगा ऐसा मेरा इतिहास कहता है यह एरिया हमारा है और किसी में दम है तो मेरे सामने आकर दिखाओ इस शहर के लोगों को सही रास्ता दिखा कर तुमने इन लोगों को सर उठाकर जीने का एक नया तरीका सिखाया तुम्हारे लवर ने जुर्म को खत्म करने में कानूं को साथ दिया कि अच्छी खबर देता हूं कि हरी भाई का गैंग जड़ से उखड़ गया हरी भाई के दहशाता पूरी तरह खात्म हूं आप लोगों ने देखा ना क्राइम के रास्ते पे चलने वालों का यहीं हश्र होता है हाँ आप क्या करोगे शादी कर लें बहुत समझतारी की बाती है पहले शादी की तयानी तो करो शादी से पहले बच्चे पैदा कर लेते हैं तुम आप है अ